रिंकू सिंह, जिनका टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में जो है वो सिलेक्शन नहीं हुआ है, अब रिंकू सिंह जो है वो पूरे जो है वो टूट चुके हैं, क्योंकि अगर उनका सिलेक्शन जो है एक डेढ़ साल से रिंकू सिंह जो है वो मेहनत कर रहे हैं, लेकिन जब टी ट्वेंटी की टीम आई तो मैं जो है खुद जो है वो हैरान हो गया कि वहाँ पे जो है रिंकू सिंह का जो है वो कहीं पे पंद्रह में जो है वो नाम ही नहीं है। अगर पंद्रह सदस्य टीम की बात करें तो जो इस बार कमान दी गई है रोहित शर्मा के हाथों ही दी गई है। इससे पहले जो है टी टी ट्वेंटी नहीं इससे पहले जो है फिफ्टी ओवर का जो कमान थी वो भी जो है रोहित शर्मा के हाथों ही दी गई दी गई थी। ऐसा लग रहा था कि हार्दिक पांड्या को जो है वो कप्तानी दी जाएगी, लेकिन वाइस कैप्टन के रूप में हार्दिक पांड्या को जो है वो रखा गया है। और अगर टीम पंद्रह सदस्य देखें तो रोहित शर्मा कप्तान रहेंगे, इनके साथ जो है जायसवाल को मौका दिया गया है। विराट कोहली, सूर्य कुमार यादव, ऋषभ पंत एंड संजू सैमसन की जो है वो वापसी हुई है। अब देखना दिलचस्प होगा क्या आप इन दोनों को जो है वो एक साथ खिला खिलाएँगे। Allrounder Hardik Pandya, finisher Shivam Dube and Jadeja. उसके बाद जो है जडेजा के साथ जो है अक्षर पटेल। अब ये भी दिलचस्प होगा क्या आ, अक्षर पटेल की जगह जो है वो अक्षर पटेल और रविंद्र जडेजा को आप एक साथ खिलाओगे? दोनों लेफ्ट आर्म बॉलिंग विकल्प हैं, वो तो आगे चलिए देखते हैं। लेकिन कुलदीप यादव और चहल, यूजी चहल की जोड़ी है एंड तीन जो है वो बॉलर हैं, Arshdeep Singh, Mohammed Siraj and Jasprit Bumrah. Reserve player के रूप में रिंकू को ज़रूर रखा गया है, लेकिन अब दिल देखना बहुत जल दिलचस्प होगा। ये रिजर्व प्लेयर जब भी आएँगे जब किस कोई जो है इंजर्ड हो जाएगा, किसी का जो है पूरा पूरा टी ट्वेंटी का मतलब वो जो है वो इंजर्ड हो जाता है, पूरे वर्ल्ड कप के लिए ही बाहर हो जाता है, जब जो है रिंकू सिंह जैसे फिनिशर को जो है वो रखा है। रिंकू सिंह कितने बड़े फिनिशर हैं ये हम सब जानते हैं, उनके जो है पाँच छक्के कोई नहीं भूल सकता। ऐसे ऐसे टाइम पे जो है वो मैच जिता देते हैं जब कोई टीम जो है वो सोच भी नहीं सकती थी। तो रिंकू सिंह अभी के लिए जो है वो टीम इंडिया ने जो है आपको सॉरी कह दिया है। अब देखते हैं क्या आने वाले मैचों में, आने वाली सीरीज़ में क्या रिंकू सिंह हिस्सा होंगे या नहीं होंगे, क्योंकि ये बड़े मैच के बड़े प्लेयर हैं, आप इनको ज़रूर मिस करेंगे।